Hello friends, this is Vijayraj Pushp and welcome to Learner Eyes by VRP. जैसा कि आप जानते हैं कि CTET का एग्जाम जो होगा इस साल के अंत तक तो हो ही जाएगी, तो उसको ध्यान में रखते हुए हम आपके सामने लगातार वीडियो ला रहे हैं अभी मैथ pedagogy का, जो कि बेसिक से है, बिल्कुल शुरुआती से है। अभी हम लोग कुछ विधि पढ़ रहे हैं, शिक्षण विधि को, कि किस विधि के माध्यम से हम बच्चों को अच्छा से अच्छा गणित पढ़ा सकते हैं। लेकिन अगर आप नए व्यूअर्स हैं तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब मत कीजिएगा। सबसे पहले आप बिना स्किप किए हुए पूरा वीडियो देखिएगा और अंत में जब लगे कि यह वीडियो आपके काम का है तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ओके। और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और लाइक बटन नीचे देख रहे होंगे और डिसलाइक बटन भी होगा, जो आपको पसंद आता है उसको दबा दीजिएगा। और कमेंट बॉक्स हमेशा खुला रहता है, आप कमेंट बॉक्स में भी कुछ डाल सकते हैं जो आपको परेशानियां होती है। तो आइए सबसे पहले हम आज गणित शिक्षण शास्त्र के तहत बात करते हैं अनुसंधान विधि को। कौन सा विधि? अनुसंधान विधि, या इसी को हम लोग अन्वेषण विधि के नाम से भी जानते हैं, या खोज विधि जिसे आप कहते हैं। नाम से लग रहा अन्वेषण या खोज करेगा किसी भी चीज पर। अब इसके जो जनक है उनका नाम है हेनरी एडवर्ड। याद रखिएगा, इस विधि के जो जनक है उनका नाम है हेनरी एडवर्ड आर्मस्ट्रॉन्ग। ध्यान रखेंगे इस चीज को, आर्मस्ट्रॉन्ग जो है इस विधि के जनक है। तो अगर आपसे पूछा जाए क्वेश्चन कि बताइए अनुसंधान विधि के जनक कौन है, तो आप बता देंगे हेनरी एडवर्ड आर्मस्ट्रॉन्ग। नहीं तो गणित में इस विधि के बारे में जानते हैं क्या? सबसे पहले हम क्या करते हैं कि इस विधि के माध्यम से जब शिक्षण कराते हैं तो बच्चों को एक अच्छे अन्वेषणकर्ता या खोजकर्ता या अनुसंधानकर्ता के रूप में हम देखते हैं। हम बच्चों के अंदर इस प्रकार का शिक्षण कराते हैं कि बच्चा खुद से ही किसी भी समस्या को खोजे, अन्वेषण करे और निष्कर्ष की ओर पहुंच जाए। इसमें हम बालक को एक अच्छे अनुसंधानकर्ता और खोजी के रूप में देखते हैं अनुसंधान विधि में। इस विधि से शिक्षण करते समय अध्यापक प्रश्नों की संख्या श्रृंखला बनाता है, और कैसे बनाता है तो इस प्रकार से बनाता है जिसका उत्तर देते देते बालक स्वयं ही निष्कर्ष तक पहुंचने का प्रयास करते हैं। और इस विधि का प्रयोग बड़ी कक्षाओं में होता है। क्यों बड़ी कक्षाओं में होता है? क्योंकि बच्चे में चिंतन, तार्किक गुण जो होता है बड़ी कक्षाओं तक बच्चे में आ जाती है। गुण क्या है? तो इसमें इस विधि के माध्यम से बालकों में तर्क शक्ति, तर्क शक्ति समझते हैं ना, किसी भी चीज पर लॉजिक करना, किसी भी चीज पर तर्क करना, एवं अन्वेषण शक्ति, किसी भी चीज को खोजना, किसी भी समस्या के बारे में पता लगाना, अनुसंधान करता, ये शक्ति का विकास हो जाता है बच्चों के अंदर।
और इस विधि के माध्यम से नई जानकारी को प्राप्त करने के प्रति उत्सुकता बनी रहती है, यानी बच्चे जो होते हैं बिल्कुल उत्सुक होते हैं वह नई जानकारियों को प्राप्त करने के लिए। इसका दोष है, इसका दोष क्या है कि समय और परिश्रम अधिक लगता है, क्योंकि यह खोज पर आधारित होता है, इसलिए इसमें ज्यादा समय और परिश्रम की जरूरत होती है। और इस विधि का प्रयोग जो होता है सभी नहीं कर सकते, केवल कुशल स्किल्ड यानी जिनके पास नए स्किल्स होते हैं वही अध्यापक इस विधि का प्रयोग करते हैं। तो इस विधि में आपने क्या देखा कि यह एक ऐसी विधि है जिसमें हम बच्चों को एक अच्छे अनुसंधानकर्ता या खोजकर्ता के रूप में देखते हैं और नई-नई जानकारियों को उत्सुकता के साथ वह पता लगा सके, उस पर हम लोग ध्यान देते हैं। तो ये था आपका अनुसंधान विधि। तो आइए नेक्स्ट आपका जो विधि है समस्या समाधान विधि, प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड। यानी जब आपके सामने समस्या आती है तो आप उसका क्या खोजते हैं? समाधान खोजते हैं। अब समाधान खोजते हैं तो हम बच्चों के सामने कैसे इस विधि का उपयोग करें समस्या समाधान विधि। तो बच्चों के सामने आप शिक्षण जब करा रहे हो तो इस प्रकार की समस्या रखिए ताकि बच्चे उत्सुकता के साथ, रुचि के साथ उसके प्रति जागरूक होकर उसको हल करने का प्रयास करें, खोजने का प्रयास करें। तो समस्या समाधान विधि में, यानी समस्या समाधान जो विधि होता है, सीखने की प्रक्रिया को चुनौतीपूर्ण स्थितियों द्वारा प्रोत्साहित की जाती है। यानी बच्चों के सामने कुछ चुनौतीपूर्ण समस्या रखी जाती है ताकि बच्चा अपने दिमाग को, अपने तर्क को, अपने चिंतन को लगा सके और ज्यादा से ज्यादा वह अपने तर्कना शक्ति का उपयोग करते हुए समस्या के समाधान को हल करने का प्रयास करे। दूसरा, इस विधि का मुख्य उद्देश्य बालक को स्वाध्यायी बनाना। क्योंकि समस्या समाधान विधि में बच्चे के सामने समस्या होती है और बच्चे खुद उसको हल करने का प्रयास करते हैं, तो इससे बच्चे में स्वाध्यायी जो होता है गुण वह डेवलप हो जाता है। और यह जो होता है काम करो और सीखो के सिद्धांत पर, यानी आपको समस्या के लिए खुद करना पड़ेगा, आपको सक्रिय रहना पड़ेगा। अब समस्या समाधान के विधि या चरण कभी-कभी दे देता है कि आप समस्या समाधान के विधि या के जो चरण है, जो सोपान है, उसको क्रम से सजाए। तो सबसे पहले क्या करेगा, समस्या का चयन कीजिए। आपके सामने जो समस्या है उसको चयन कर लीजिए सबसे पहले। उसके बाद कारण बताएँगे उसका कि कौन से कारण है, उसके बाद उसकी पूर्ति करेंगे और लास्ट में समस्या को क्या कर लेंगे, हल कर। तो सबसे पहले समस्या, आखिर कौन सी समस्या है, चयन, कारण बताना, पूर्ति करना और समस्या को हल करना।
अब गुण क्या है? तो समस्या समाधान विधि में बालक सामूहिक निर्णय लेना सीख जाते हैं। बच्चा सबसे मिलजुल कर वह क्या करता है, सामूहिक निर्णय लेते हैं। बालक वैज्ञानिक ढंग से चिंतन करना सीख जाते हैं और बालक का गणित के कार्यों के प्रति उत्सुकता बनी रहती है और उसको मन भी लगता रहता है। लेकिन दोष है, बालक भ्रम की स्थिति में रहते हैं। गणित शिक्षण के लिए यह विधि उतना अच्छा नहीं है जितना होना चाहिए, क्योंकि बच्चे को सबसे पहले बेसिक, उसके बाद उसके सोचने का तरीका, सारा चीज उपयोग की जाती है। तो डायरेक्ट समस्या देकर और आपके सामने चुनौती पेश अगर कर दीजिएगा तो बच्चे उलझन में पड़ जाएंगे और उसको मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। नहीं तो सबसे पहले उसको कंसेप्ट बताना पड़ता है, समस्या के बारे में समझाना पड़ता है, तब होती है। तो यह उतना उचित नहीं है गणित शिक्षण के लिए। तो आज बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक और वीडियो के साथ गणित शिक्षण के। तब तक be enjoy, take care, thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।